मैं अपनी माँ के घर जा रही हूँ, मेरे भाइयों की शादी है। गोरी, शादी तो एक महीने बाद है, फिर इतनी पहले इतनी पहले क्या करोगी वहाँ जाके? तुम अपना मुंह बंद रखो, बस मौका चाहिए बोलने का। मैंने कहा ना, मैं जाऊंगी तो जाके रहूंगी, और तुम रहे अपने टूटे फूटे घोंसले में। मैं तो चली माँ के घर। चल जग्गू बेटे।
ऐसे बोलकर गोरी कौवी अपनी माँ के जंगल चली जाती है।
बड़ी चालाक है, बड़ी चालाक है ये गोरी की बच्ची। खुद तो वहाँ मजे से लड्डू जलेबियाँ खाएगी और मुझे यहाँ अकेला छोड़ गई है सूखा दाना खाने के लिए।
ऐसे कालू कौवा अपने घोंसले में लेट जाता है। मम्मा मम्मा, आज मेरा मन पिज्जा खाने का है, मैं ये खिचड़ी नहीं खाऊंगा। कुक्कू बेटे, इतनी रात को आपके लिए कौन पिज्जा लाएगा? अभी ये खिचड़ी ही खा लें, मैं कल आपके लिए पक्का पिज्जा लेकर आऊंगी। मम्मा, अभी नौ बजे हैं और डिलीवरी पक्षी पिज्जा देने आ जाएगा, मैं अभी ऑर्डर करता हूँ। कुक्कू, आप ये क्या बोल रहे हो? मेरे तो कुछ समझ नहीं आ रहा। रुको मम्मा, मैं आपको सब समझाता हूँ। पहले पिज्जा ऑर्डर कर दूँ। फिर कुक्कू दो पिज्जा ऑर्डर कर देता है। मिट्ठू तोता जो कि पिज्जा डिलीवरी करता था, वो पिज्जा लेकर रास्ते में निकल पड़ता है। मिट्ठू तोता कालू कौवे से रानो का पता पूछता है।
कालू भाई साहब, यहाँ कोई रानो चिड़िया रहता? एड्रेस तो यहीं का है। हाँ, रानो चिड़िया का घोंसला यहाँ से सीधा जाके नीम के पेड़ पर है। वैसे तुम कौन हो और इस पेटी में क्या है? इसमें पिज्जे हैं और मुझे रानो के घर भी दो पिज्जे देने हैं। आपका धन्यवाद, अब मैं चलता हूँ। पिज्जा? ये क्या होता है? अब तो जाकर देखना पड़ेगा। मैं भी इसके साथ ही चला जाता हूँ, यही सही रहेगा।
ऐसे सोचकर कालू कौवा पिज्जे वाले की बाइक के पीछे पीछे उड़ता है और रानो के घर पहुंच जाता है।
क्या रानो चिड़िया का घर यही है?
हाँ भाई जी, मेरा नाम ही रानो है और मेरे बेटे कुक्कू ने ही दो पिज्जे मंगवाए हैं। फिर मिट्ठू तोता अपनी पेटी से दो पिज्जे निकाल कर चिड़िया को दे जाता है और वहाँ से चला जाता है। लेकिन कालू कौवा तो अभी भी रानो के दरवाजे पर खड़ा हुआ था। कालू भैया, आपको मुझसे कुछ काम है जो यहाँ पर आए हो?
नहीं नहीं रानो चिड़िया, वो तो ये पिज्जा वाला पक्षी मुझे यहाँ ले आया, बोल रहा था रानो के घर पहुँचा दो, तो मैं चला आया।
अच्छा कालू भैया, अब आए हो तो पिज्जा खाकर ही जाएं। चलें, आप भी घर के अंदर चलें। कालू तो मन ही मन बड़ा खुश था। रानो चिड़िया एक टुकड़ा पिज्जे का कालू को भी दे देती है। कालू तो झट से पिज्जा खा जाता है और अपने घोंसले में आकर बोलता है,
वाह, पिज्जा तो एकदम लाजवाब था। मैंने ऐसी चीज पहले कभी नहीं खाई। जी तो कर रहा था चिड़िया का पूरा पिज्जा खा जाऊं।
ऐसे सोचते हुए कालू कौवा सो जाता है। उसे तो सुबह को भी पिज्जा ही याद आ रहा था।
ये भी कोई खाना है, सूखा दाना मैं नहीं खाता। मैं तो अब पिज्जा खाया करूँगा, नरम नरम और स्वादिष्ट। मगर कैसे, मेरे पास तो एक फूटी कौड़ी भी नहीं जिससे मैं पिज्जा खा सकूं।
ऐसे कालू कौवा अपने घोंसले में बैठा हुआ था, तभी उसकी नजर पिज्जा डिलीवरी वाले पक्षी मिट्ठू पर जाती है।
अरे ये तो कल वाला ही पक्षी है और इसके पास तो वही पिज्जे की पेटी है। मैं अभी जाकर इसको बुद्धू बनाता हूँ और पिज्जा खाता हूँ।
ऐसे भागता हुआ कालू कौवा पिज्जे वाले का पीछा करता है। वो उससे आगे निकलकर रोड पर छोटी छोटी नकूली कीले बिखेर देता है और खुद पेड़ के पीछे छुप जाता है। मिट्ठू तोता अपनी मस्ती में चले जा रहा था।
मैं तोता, मैं तोता, हरे रंग का तोता, खिलाता हूँ सबको पिज्जा। मैं हरे रंग का तोता, मैं तोता, मैं हरे रंग का तोता।
ऐसे मिट्ठू अपनी मस्ती में वहाँ से जा रहा था, तभी उसके बाइक पंचर हो जाते हैं और वो वहीं रुक जाता है।
अरे बाप रे, ये क्या अनर्थ हो गया, मेरी गाड़ी का तो टायर ही फट गया। यहाँ तो कोई मोटर मैकेनिक की दुकान भी नहीं है, अब मैं क्या करूं?
तभी कालू कौवा पेड़ से बाहर आता है।
क्या हुआ है तुम्हारी गाड़ी को? तेल खत्म हो गया क्या? नहीं नहीं भाई साहब, टंकी तो फुल है, मेरी गाड़ी का टायर फट गया है। क्या कहा, टायर फट गया है तो आगे जाके बदलवा लो, वहाँ दुकान है। चलो चलो, मैं पीछे से धक्का लगा देता हूँ। आपका धन्यवाद भाई साहब, जो बिना मांगे ही मेरी मदद को चले आए। आप एक नेक पक्षी हो।
फिर मिट्ठू तोता आगे से बाइक को पकड़ता है और कालू कौवा पीछे से धक्का लगाता है।
कालू यही मौका है पिज्जा लेकर भागने का, जल्दी से भाग जा।
कालू तो झट से पिज्जा की पेटी उठाता है और वहाँ से भाग जाता है। मिट्ठू तो सब देखता रह जाता है।
हाय हाय भाग गया बदमाश, भाग गया, पूरी पेटी लेकर भाग गया। कौवे मैं तुझे छोड़ूंगा नहीं, कभी तो हाथ आएगा, मार मार के पिज्जा जैसा नहीं बना दूं तो कहना। हाँ ये सही जगह है पिज्जा खाने की, यहाँ मुझे कोई नहीं देख पाएगा। आहा क्या खुशबू है पिज्जा की।
ऐसे कालू कौवा बड़े मजे से पिज्जा खा रहा था और बेचारा मिट्ठू तोता तो बहुत परेशान था।
पति जी आज आप इतना दुखी क्यों हो? हरियाली एक कौवा मेरी पूरी पेटी लेकर भाग गया, सारे पिज्जों के रुपए मैंने अपनी जेब से दिए हैं, गाड़ी का टायर भी फट गया, आज पूरे चार पाँच हजार का खर्चा हुआ है। पति जी जिसके मुंह एक बार मांस लग जाए तो वो घास फूस नहीं खाता, आप देख लेना वो शैतान फिर से आएगा पिज्जा लेने। हरियाली आने दो उसे, मैंने भी ऐसा जुगाड़ सोचा है कि वो जिंदगी में पिज्जा खाना ही भूल जाएगा।
फिर फिर अगले दिन भी कालू कौवे को पिज्जा खाने का बहुत मन होता है।
मजा आ गया था कल तो पिज्जा खाकर, आज भी उस तोते को पागल बनाऊंगा और पेट भर के पिज्जा खाऊंगा। जा, नहीं खाता ये सूखा दाना।
फिर कालू कौवा उसी रास्ते पर मिट्ठू तोते का इंतजार करता है। जैसे ही उसे मिट्ठू तोता दिखाई पड़ता है, वो तो जल्दी जल्दी जमीन पर कीले बिछाता है।
कालू जल्दी कर, पिज्जा वाला आ गया। जैसे ही वो यहाँ रुकेगा तो पेटी लेकर भाग जाऊंगा।
कालू कौवा कीले बिखेर कर ऊंचे पेड़ पर छुप जाता है। मिट्ठू नजदीक आता है और उसी जगह पर टायर फिर से फट जाता है।
हाँ, कल भी इसी जगह पर टायर फटा था और ये कीले पक्का उसी बदमाश कौवे का जाल है मुझे फिर से फंसाने का।
मिट्ठू तोता ऐसे सोच रहा था, तभी कालू कौवा तेज उड़ता हुआ आता है और पिज्जा वाली पेटी लेकर भाग जाता है। मगर आज पेटी इतनी भारी थी कि कालू उड़ने की बजाय नीचे गिर जाता है, उसकी चोंच भी टूट जाती है।
मेरी चोंच, मेरी चोंच टूट गई, मेरी लंबी चोंच टूट गई, टूट गई मेरी चोंच। शैतान कौवे, अब आया ना मजा, और खाओ पिज्जा। नहीं नहीं, नहीं खाऊंगा, कभी भी नहीं खाऊंगा। मगर कल तो ये इतना भारी ना था, फिर आज क्या ले आई इसमें? मैंने पिज्जा की जगह पर आज इसमें पत्थर भरे हैं ताकि तुम जैसे ही इसे लेकर ऊपर उड़ो तो नीचे गिर जाओ, और वैसा ही हुआ। अब आगे से कभी भी मेरे पिज्जा लेकर ना भागना, वरना इससे भी बुरा हाल होगा तुम्हारा।
फिर मिट्ठू तोता वहाँ से चला जाता है और कालू कौवा अपनी टूटी चोंच को लेकर वहीं पड़ा रहता है। इस तरह से कालू को पिज्जा चुराने की सजा मिलती है और वो कभी ना चोरी करने की कसम खाता है। रानो चिड़िया एक ऊंचे पेड़ पर अपने तिनके के घोंसले में बैठी हुई थी, क्योंकि कुछ ही समय पहले उसका मजबूत लकड़ी का बना घर टूट चुका था। मम्मा, हम कब तक इस खुले घोंसले में रहने वाले हैं? आप जल्दी से हमारे लिए नया घर बनाएं, हमें बहुत ठंड लगी है। अपने बच्चों की ऐसी हालत देखकर मम्मा चिड़िया बहुत परेशान होती है। अब मैं इतनी जल्दी घर कैसे बनाऊं? बच्चों को बहुत ठंड लगी है, मुझे किसी न किसी की मदद लेनी होगी। ऐसे सोचकर रानो चिड़िया कालू कौवे के घर जाती है। कालू भैया, आप तो जानते हो मेरा घर कल के तूफान को नहीं झेल पाया और पहली बार में ही टूट गया।
हाँ जानता हूँ, तो क्या मैं अब तुम्हारे लिए नया घर बनाऊं, वो भी इतनी ठंड में?
नहीं, मेरे कहने का ये मतलब नहीं था। मैं अपने बच्चों को कुछ दिनों के लिए आपके घर छोड़ने आई हूँ, तब मेरा पक्का घर बन जाएगा तो ले जाऊंगी।
चिड़िया, तुमने सोचा भी कैसे कि हम तेरे बच्चों को अपने घर में रखेंगे? मुझे तो तेरा घर फूटी आंख नहीं सुहाता। अच्छा हुआ जो टूट गया, अब भागो यहाँ से।
गोरी, मुसीबत तो हम सब पक्षियों पर आती है, आज मुझ पर है तो कल तुम पर भी आएगी। भगवान के लिए मेरी मदद करें, ऐसे मना ना करें।
हाँ हाँ रानो, तुमने सोच भी कैसे लिया कि मुझ पे मुसीबत आएगी? अब भागो यहाँ से, हमारा घर सर्दी में ठंडा ना करो।
रानो अपने बच्चों को साथ लेकर वहाँ से चली जाती है।
गोरी, रानो सबकी मदद करती है, कई बार हमारी भी की है, लेकिन एक तुम हो जो उसकी सारी अच्छाइयाँ पल भर में भूल जाती हो। क्या हो जाता जो उसके बच्चों को अपने घर में रख लेती। कालू, लगता है आपको भी सर्दी में घर से बाहर जाने का बड़ा मन है, क्यों ना मैं तुम्हारी ये ख्वाहिश पूरी कर दूं। नहीं गोरी नहीं, मैं कहीं नहीं जाना चाहता, आप कुछ ना करें।
ऐसे कहकर कालू कौवा चुपचाप अपने घोंसले में सो जाता है। इधर रानो चिड़िया सुबह से उड़े जा रही थी। वो एक लंबे सफर को तय कर रही थी। वो अपनी पूरी जी जान से उड़ती है और आखिर में अपनी माँ के जंगल पहुँच जाती है। माँ, मैं कुछ दिनों के लिए अपने बच्चे आपके पास छोड़ने आई हूँ। बच्चे चाहे कितने भी दिन यहाँ रहें, मगर बेटा कल के तूफान में तेरा घर तो नहीं टूट गया। हाँ माँ, मेरा घर ही टूट गया है। जब भी कोई आफत आती है तो सबसे पहले मुझे ही दुख पहुँचाती है। पर छोड़े ये सब, मैं कुछ दिनों के लिए कुक्कू गुड़िया को आपके पास छोड़ने आई हूँ। जब नया घर बन जाएगा तो ले जाऊंगी। ठीक है बेटा, आप आराम से अपना घर बनाएं, बच्चे अपनी नानों के पास सुरक्षित रहेंगे। बच्चों, आप भी अपनी बूढ़ी नानी को ज्यादा तंग ना करना, मैं जल्द ही आपको ले जाऊंगी। ऐसे कहकर रानो चिड़िया अपने जंगल लौटती है। वो घर बनाने के लिए पूरे जंगल में सूखी लकड़ियों की तलाश करती है, मगर उसे कहीं भी सूखी लकड़ियाँ नहीं मिलती और रानो चिड़िया बहुत निराश होती है। मैं क्या करूं, अब अपने लिए घर कहां से बनाऊं? जंगल में तो एक भी सूखी लकड़ी नहीं बची। बच्चों को ज्यादा दिन माँ के पास भी तो नहीं रख सकती, वो अपना पेट ही मुश्किल से भरती हैं। ऐसे सोच सोच कर रानो चिड़िया फिर से उड़ती है और दूर दूर तक सूखी लकड़ियों की तलाश करती है, मगर जंगल में सूखे का मौसम तो था ही नहीं। सभी पेड़ हरे भरे और पत्तेदार थे। अब मैं कहाँ से घर बनाऊं? सूखी लकड़ी तो यहाँ है ही नहीं। ऐसे निराश होकर रानो चिड़िया अपने जंगल आती है और सोचती है, पुराने जमाने में माँ घास का घर बनाया करती थी, तो मैं भी क्यों ना इन बड़े बड़े पत्तों का घर बना लूं। अगर टूट भी जाएगा तो फिर से बना लूंगी, पत्तों की तो कोई कमी नहीं है इस जंगल में। ऐसे विचार कर रानो अपने आसपास के पेड़ों के बड़े बड़े पत्ते जमा करती है और मजबूत बड़े बड़े पेड़ों के बीच में अपना घर बना लेती है। अब मेरा घर इस सर्दी में तो नहीं टूटने वाला, क्योंकि ये पेड़ हर तरह के तूफान से मेरे घर को घेरे रहेंगे। रानो चिड़िया अपने पत्तों के घर को देखकर बहुत खुश थी। वो जल्दी जल्दी अपने बच्चों को लेने जाती है। माँ, अब चलती हूँ मैं, मेरा घर बन गया है। फिर रानो चिड़िया विदा लेती है और अपने जंगल लौट आती है। बच्चे अपने नए पत्तों के घर में बहुत खुश थे।
अब रानो चिड़िया दिन में दो दो बार जाकर सर्दियां गुजारने के लिए भोजन इकट्ठा कर रही थी।
छोटी चिड़िया, आजकल बहुत बिजी रहती हो, कितना भोजन जमा कर लिया है?
गोरी, तुम्हें उससे क्या मतलब, अपना गुजारा करने के लिए तो कर ही लिया। ऐसे कहकर रानो चिड़िया आगे बढ़ जाती है।
गोरी, तुम ही बैठी रहो पंख पे पंख रखे। चिड़िया ने घर भी बना लिया और सर्दियों के लिए दाना भी इकट्ठा कर रही है। वो कभी हार नहीं मानती चिड़िया। अब चलें, हमें दाना खोजने के लिए देर हो रही है।
फिर वो दोनों पति पत्नी दाना खोजने चले जाते हैं। गोरी कौवी तो बहुत आलसी थी, वो सिर्फ एक बार ही दाना लाकर हार जाती। इस तरह से उनके पास सर्दियों के लिए ज्यादा भोजन जमा नहीं हो पाता, बल्कि चिड़िया ने तो लगातार मेहनत से ढेर सारा भोजन इकट्ठा कर लिया था।
गोरी, अब हम सर्दियों में क्या खाएंगे? हमारे पास तो कुछ भी नहीं है। जो भी भोजन लाते थे वो साथ साथ खा गए। कालू, अब हम क्या करेंगे?
इस तरह से कालू गोरी के पास जरा भी भोजन नहीं जमा होता। एक दिन सुबह से बारिश हो रही थी। गोरी कालू भोजन लेने नहीं जा पाते और भूख से तड़पने लगते हैं।
कालू, आप चिड़िया से थोड़ा भोजन मांग के लाएं, मुझे बहुत भूख लगी है। गोरी, आप फिर भूल गई, चिड़िया जब अपने बच्चे हमारे घर छोड़ने आई थी तो तुमने क्या कहा था? मैं नहीं जाऊंगा भोजन मांगने। कालू जी, उस बात को चिड़िया कब का भूल गई होगी। आप जाएं, जग्गू बेटा सुबह से भूखा है। गोरी, आप क्यों नहीं जाती चिड़िया के घर? अब तुम कुछ भी कहो, मैं नहीं जाने वाला। चलो तो कालू, हम दोनों चलते हैं। देखो अब मना मत करना, भूख दोनों को लगी है।
ऐसे बातें कर वो दोनों चिड़िया के घर भोजन लेने चले जाते हैं।
चिड़िया बहन, चिड़िया बहन, हमें माफ कर दें और थोड़ा सा भोजन दे दें। सुबह से हमने और जग्गू ने कुछ भी नहीं खाया।
गोरी, पहले आप जल्दी से अंदर आ जाएं, बारिश में ना भीगें।
चिड़िया बहन, तुम कितनी अच्छी हो और एक मैं हूँ जो हर बार तुम्हारे एहसान को भूल जाती हूँ।
गोरी, मुझे आपसे कोई शिकायत नहीं है, बस मैं यही कहना चाहूंगी, एक दूसरे की मदद किया करें, क्योंकि मुसीबत तो हर किसी पर आ सकती है, किसी का कुछ पता नहीं होता, जैसे अब तुम पर आ गई। ऐसे कहते हुए रानो चिड़िया कालू गोरी को भोजन दे देती है और वो दोनों भोजन लेकर अपने घर चले जाते हैं। तो प्यारे दोस्तों, हमेशा मुसीबत में फंसे लोगों की मदद किया करें, क्योंकि मुसीबत तो हर किसी पर आ सकती है। आपका बहुत बहुत धन्यवाद।